नमस्ते मित्रों, जय श्री राम, जय आर्यवर्त। अच्छा दोस्तों, मुझे ये ज़रूर बताना आप कि जैसे वीडियो जो है अपनी कितने मिनट की बनानी चाहिए, मतलब पाँच मिनट की, दस मिनट की, पंद्रह मिनट की, बीस मिनट की, कितनी लंबी वीडियो आप देखना चाहेंगे, तो कमेंट में बाद मुझे ज़रूर बता देना आप सभी। आज ये तीसरा भाग है दुर्योधन वध का। तो आज आप देखेंगे कि दुर्योधन कितना बलशाली था और श्री कृष्ण जी के क्या विचार थे दुर्योधन के बारे में, और युधिष्ठिर ने कितनी बड़ी गलती करी, ठीक है ना। तो देखते हैं, चलिए। <clears throat> देखिए, संजय कहते हैं, राजन, जब ऐसा कहकर दुर्योधन बारंबार गर्जना करने लगा, उस समय श्री कृष्ण अत्यंत कुपित होकर युधिष्ठिर से बोले, युधिष्ठिर, यदि यह दुर्योधन युद्ध में तुमको अर्जुन को अथवा नकुल या सहदेव को ही युद्ध के लिए वर्ण कर ले, तब क्या होगा? राजन, आपने ऐसी दुस्साहसपूर्ण बात क्यों कह डाली कि तुम हम में से एक को ही मारकर कौरवों का, कौरवों के राजा हो जाओ? राजन, इसने भीमसेन का वध करने की इच्छा से उनकी लोहे की मूर्ति के साथ तेरह वर्ष तक गदा युद्ध का अभ्यास किया है। मैं कुंती कुमार भीमसेन के सिवा दूसरे किसी को ऐसा नहीं समझता जो गदा युद्ध में दुर्योधन का सामना कर सके, परंतु भीमसेन ने भी अधिक परिश्रम नहीं किया है। इस समय आपने पहले के समान ही पुनः यह जुए का खेल आरंभ कर दिया है। नरेश्वर, आपका यह जुआ शकुनी के जुए से कहीं भयंकर है। <clears throat> राजन, भीम बलवान और समर्थ हैं, परंतु राजा दुर्योधन ने अभ्यास अधिक किया है। एक और बलवान हो और दूसरी ओर युद्ध का अभ्यासी, तो उनमें अभ्यासी बड़ा माना जाता है। महाराज, आपने अपने शत्रु को समान धरातल पर ला दिया है। इस प्रकार अपने आप को तो भारी संकट में फंसाया ही है, हम लोगों को भी भारी कठिनाई में डाल दिया है। भला ऐसा कौन मनुष्य होगा जो सब शत्रुओं को जीत लेने के पश्चात जब एक ही शत्रु शेष रह जाए और वह भी संकट में पड़ा हो, तब उसके साथ अपने हाथ में आए हुए राज्य को दांव पर लगाकर हार जाए। मैं संसार में किसी भी सूरवीर को, चाहे वह देवता ही क्यों ना हो, ऐसा नहीं देखता जो आज रणभूमि में गदाधारी दुर्योधन को परास्त करने में समर्थ हो। आप भीमसेन, नकुल, सहदेव अथवा अर्जुन कोई भी न्यायपूर्वक युद्ध करके दुर्योधन पर विजय नहीं पा सकता, क्योंकि राजा दुर्योधन ने गदा युद्ध का अधिक अभ्यास किया है। भरतभूषण, जब ऐसी दशा है तब आपने अपने शत्रु से यह कैसे कह दिया कि तुम गदा द्वारा युद्ध करो और हम में से किसी एक को मार मारकर राजा हो जाओ। भीमसेन पर युद्ध का भार रखा जाए तो भी हमें विजय मिलने में संदेह है, क्योंकि न्यायपूर्वक युद्ध करने वाले योद्धाओं में महाबली सुयोधन का अभ्यास सबसे अधिक है।
फिर भी आपने बारंबार कहा है कि तुम हम लोगों में से एक को भी मारकर राजा हो जाओ। निश्चय ही राजा पांडु और कुंती देवी की संतान राज्य भोगने की अधिकारिणी नहीं है। विधाता ने इसे अनंत काल तक वनवास भोगने अथवा भीख मांगने के लिए ही पैदा किया है। भीम बोले, मधुसूदन, आप विषाद ना करें। यदुनंदन, मैं आज वैर की इस अंतिम सीमा पर पहुँच जाऊँगा, जहाँ जाना दूसरों के लिए अत्यंत कठिन है। श्री कृष्ण, इसमें तनिक भी संदेह नहीं है कि मैं युद्ध में सुयोधन को मार डालूँगा। मुझे तो धर्मराज की निश्चय ही विजय दिखाई देती है। मेरी यह गदा दुर्योधन की गदा से डेढ़ गुनी भारी है। मैं रणभूमि में इस गदा द्वारा इसे, इससे भिड़ने का उत्साह रखता हूँ। भीम अधिक शक्तिशाली था, इसमें कोई शंका नहीं थी। वास्तव में सबसे शक्तिशाली था भीम, लेकिन अभ्यासी दुर्योधन अधिक था। राजन, तब संजय कहते हैं, राजन, भीमसेन ने जब ऐसी बात कही तब श्री कृष्ण अत्यंत प्रसन्न होकर उनकी प्रशंसा करने लगे और इस प्रकार बोले। प्रशंसा इसलिए दोस्तों क्योंकि हर कोई जानता था गदा युद्ध में दुर्योधन से टक्कर लेना इतना आसान नहीं है और ये कोई एकदम तगड़े जिगरे वाला ही व्यक्ति कह सकता है कि मैं इसको दुर्योधन को हराऊँगा इसमें। महाभाव, इसमें संदेह नहीं कि धर्मराज युधिष्ठिर ने तुम्हारा आश्रय लेकर ही शत्रुओं का नाश करके पुनः अपनी उज्जवल राज्य लक्ष्मी को प्राप्त कर लिया है। धृतराष्ट्र के सभी पुत्र तुम्हारे ही हाथ से युद्ध में मारे गए हैं। अब तुम दुर्योधन का भी वध करके समुद्रों सहित यह संपूर्ण वसुंधरा धर्मराज युधिष्ठिर को समर्पित कर दो। अवश्य ही रणभूमि में तुमसे टक्कर लेकर पापी दुर्योधन नष्ट हो जाएगा और तुम उसकी दोनों जांघें तोड़कर अपनी प्रतिज्ञा का पालन करोगे। किंतु पार्थ, तुम्हें दुर्योधन के साथ सदा प्रयत्न पूर्वक युद्ध करना चाहिए, क्योंकि वह अभ्यास कुशल, बलवान और युद्ध की कला में सदा चतुर है। श्री कृष्ण के वचनों को सुनकर भयंकर बलशाली भीमसेन ने संजय के साथ खड़े हुए तपते हुए सूर्य के समान तेजस्वी युधिष्ठिर से कहा, भैया, मैं इस रण में इस दुर्योधन के साथ भिड़कर लड़ने का उत्साह रखता हूँ। यह नराधम मुझे युद्ध में परास्त नहीं कर सकता। मेरे हृदय में बहुत समय से जो क्रोध संचित है उसे आज मैं धृतराष्ट्र पुत्र दुर्योधन पर इसी प्रकार छोड़ूँगा जैसे अर्जुन ने खांडव वन में अग्निदेव को छोड़ा था। पांडुनंदन नरेश, आज मैं गदा द्वारा पापी दुर्योधन का वध करके आपके हृदय का कांटा निकाल दूँगा, अतः आप सुखी होइए। निष्पाप नरेश, आज आपके गले में मैं कीर्तिमयी माला पहनाऊँगा और आज यह दुर्योधन अपनी राज्य लक्ष्मी तथा प्राणों का परित्याग करेगा। आज मेरे द्वारा अपने पुत्र को मारा गया सुनकर राजा धृतराष्ट्र शकुनी की सम्मति से किए हुए अपने अशुभ कर्मों को स्मरण करेंगे। ऐसा कहकर भरतवंशी वीरों में श्रेष्ठ पराक्रमी भीमसेन गदा लेकर युद्ध के लिए उठ खड़े हुए तथा जैसे इंद्र ने वृत्रासुर को ललकारा था उसी प्रकार उन्होंने दुर्योधन का आह्वान किया।
हे राजेंद्र, उस समय आपका अत्यंत पराक्रमी पुत्र दुर्योधन भीमसेन की उस ललकार को ना सह सका। वह तुरंत ही उनका सामना करने के लिए आ डटा। मानो एक मतवाला हाथी दूसरे मदोन्मत गजराज से भिड़ने को उद्यत हो गया हो। राजन श्रृंग धारी कैलाश पर्वत के समान गदा उठाए दुर्योधन को देखकर भीमसेन ने उससे कहा, दुर्योधन, तुमने तथा राजा धृतराष्ट्र ने भी हम लोगों पर जो जो अत्याचार किया था और वारणावत नगर में जो कुछ हुआ था, उन सारे पाप कर्मों को स्मरण कर लो। दुरात्मन, तूने भरी सभा में रजस्वला द्रौपदी को कलेश पहुंचाया, शकुनी की सलाह से राजा युधिष्ठिर को कपट पूर्वक जुए में हराया और निरपराध कुंती पुत्रों पर अन्य जो जो पाप एवं अत्याचार किए थे, उन सबका महान अशुभ फल आज तो अपनी आंखों से देख ले। नरेश्वर, आज युद्ध भूमि में तेरा सारा गर्व खर्व कर दूंगा। राजन, तेरे मन में राज्य पाने की जो बड़ी भारी अभिलाषा है, उसका और पांडवों पर तेरे द्वारा किए जाने वाले अत्याचारों का भी मैं अंत कर डालूंगा। दुर्योधन बोला, वृकोदर, बहुत बढ़ चढ़कर बातें बनाने से क्या लाभ? आज मेरे साथ भिड़ तो सही, मैं युद्ध का तेरा सारा हौसला मिटा दूंगा। ओ पापी, आज कौन ऐसा शत्रु है जो मेरे हाथ में गदा रहते हुए भी मुझे मार सके? न्यायपूर्वक युद्ध करते हुए देवताओं के राजा इंद्र भी मुझे परास्त नहीं कर सकते। कुंती कुमारी, शरद ऋतु के जलहीन मेघ की भांति व्यर्थ की गर्जना ना कर, तेरे पास जितना बल हो वह आज युद्ध में प्रदर्शित कर। संजय कहते हैं, अब देखिए बलराम जी का आगमन और स्वागत तथा भीम और दुर्योधन का गदा युद्ध आरंभ। महाराज, जिस समय वह भयंकर युद्ध आरंभ होने लगा और समस्त महात्मा पांडव उसे देखने के लिए बैठ गए, उस समय अपने दोनों शिष्यों के युद्ध होने का समाचार पाकर ताल चिन्हित ध्वज वाले हलधारी बलराम जी वहां आ पहुंचे। उन्हें देखकर श्री कृष्ण सहित पांडव अति प्रसन्न हुए। उन्होंने निकट जाकर उनका चरण स्पर्श किया और विधि पूर्वक उनकी पूजा की, सम्मान किया। राजन, उनका सत्कार के करने के पश्चात उन लोगों ने इस प्रकार कहा, बलराम जी, अपने दोनों शिष्यों का युद्ध कौशल देखिए। उस समय बलराम जी ने श्री कृष्ण पांडव तथा हाथ में गदा लेकर खड़े हुए कुरुवंशी दुर्योधन की ओर देखकर कहा, माधव, तीर्थ यात्रा के लिए निकले हुए आज मुझे बयालीस दिन हो गए। मैं पुष्य नक्षत्र में चला था और श्रवण श्रवण नक्षत्र में पुनः वापस आया हूँ। मैं अपने दोनों शिष्यों का गदा युद्ध देखना चाहता हूँ। हे भारत, उस समय धर्मपुत्र युधिष्ठिर ने शत्रु दमन रोहिणी कुमार से कहा, बलराम जी, आप दोनों भाइयों का यह महान युद्ध देखिए।
उनके ऐसा कहने पर श्री कृष्ण के बड़े भाई महाबाहु बलराम जी उन महारथियों से सत्कृत होकर उनके बीच में अत्यंत प्रसन्न होकर बैठे। राजन, तत्पश्चात आपके उन दोनों पुत्रों में वैर का अंत कर देने वाला भयंकर एवं रोमांचकारी संग्राम होने लगा। वे दोनों बड़े बड़े दो सींगों वाले दो सांडों के समान एक दूसरे से भिड़ गए। उनके प्रहारों की आवाज़ महान वज्रपात के समान भयंकर जान पड़ती थी। उन दोनों में भयंकर एवं रोमांचकारी युद्ध होने लगा। लड़ते लड़ते वे दोनों शत्रु दमन वीर बहुत थक गए। फिर उन दोनों ने दो घड़ी तक विश्राम किया। तत्पश्चात शत्रु संतापक वे दोनों योद्धा फिर विचित्र एवं सुंदर गदाएँ तथा हाथ में गदाएँ हाथ में लेकर एक दूसरे पर प्रहार करने लगे। दुर्योधन और भीमसेन को पुनः गदा उठाए देख उनमें से किसी एक की विजय के संबंध में समस्त प्राणियों के हृदय में संशय उत्पन्न हो गया। उधर बलवानों में श्रेष्ठ उन दोनों भाइयों में जब पुनः युद्ध आरंभ हुआ, तब वे दोनों ही दोनों के चूकने का अवसर देखते हुए पैतरे बदलने लगे। वे दोनों परस्पर भिड़कर एक दूसरे से अपनी रक्षा के लिए प्रयत्नशील हो रोटी के टुकड़े के लिए लड़ने वाले दो बिलावों के समान बारंबार आघात प्रतिघात कर रहे थे। रणभूमि में सब और युद्ध की क्रीड़ा का प्रदर्शन करते हुए उन दोनों शत्रु दमन वीरों ने सहसा अपनी गदाओं द्वारा एक दूसरे पर प्रहार किया। महाराज, जैसे दो गजराज अपने दांतों से परस्पर प्रहार करके लहूलुहान हो जाते हैं, वैसे ही वे दोनों एक दूसरे पर चोट करके खून से लथपथ हो अद्भुत स्वभाव पाने लगे। तत्पश्चात विचित्र पैतरे बदलते हुए आपके महाबली महाबली पुत्र ने कुंती कुमार भीमसेन को खड़ा देख उन पर सहसा आक्रमण किया। यह देख क्रोध में भरे हुए भीमसेन ने अत्यंत कुपित हो दुर्योधन की सुवर्ण जटित उस महावेग शालिनी गदा पर ही अपनी गदा से आघात किया। जैसे क्रोध में भरा हुआ मतवाला हाथी अपने प्रतिद्वंदी गजराज को देखकर सहन नहीं कर पाता, वैसे ही रणभूमि में अपनी गदा को पर प्रतिहत हुई देख कुरुवंशी दुर्योधन नहीं सह सका। तब राजा दुर्योधन ने अपने मन में दृढ़ निश्चय लेकर बाएँ मंडल से चक्कर लगाते हुए अपने भयंकर वेगशाली गदा से कुंती पुत्र भीमसेन के मस्तक पर प्रहार किया। महाराज, आपके पुत्र के आघात से पीड़ित होने पर भी पांडु कुमार भीमसेन विचित्र विचलित नहीं हुए। वह अद्भुत सी बात हुई। सोचिए, गदा का प्रहार माथे पर होना और फिर भी अधिक विचलित ना होना, कितनी पीड़ा को सहन कर लेना। तब भयंकर पराक्रमी भीमसेन ने दुर्योधन पर अपनी सुवर्ण जटित तेजस्विनी एवं भारी गदा फेंकी, परंतु महाबली दुर्योधन को इससे तनिक भी घबराहट नहीं हुई। उसने फुर्ती से इधर उधर होकर उस प्रहार को व्यर्थ कर दिया। यह देख वहाँ सब लोग, लोगों को महान आश्चर्य हुआ। फिर क्रोध में भरे हुए महाबली कुरुश्रेष्ठ दुर्योधन ने भीमसेन को धोखा दे उनकी छाती में गदा मारी।
उस महायुद्ध में आपके पुत्र की गदा की चोट खाकर भीमसेन मूर्छित से हो गए और एक क्षण तक उन्हें अपने कर्तव्य का ज्ञान तक नहीं रहा। उस प्रहार से भीमसेन मतावले हाथी के समान कुपित हो उठे और जैसे एक हाथी दूसरे हाथी पर धावा करते हैं, उसी प्रकार उन्होंने अपन आपके पुत्र पर आक्रमण किया। राजन, गदा का प्रहार करने में कुशल भीमसेन ने आपके पुत्र राजा दुर्योधन के पास पहुंचकर उसकी पसली में आघात किया। उस प्रहार से व्याकुल होकर आपके पुत्र घुटने टेक कर पृथ्वी पर बैठ गया। राजन, उस समय संजय ने बड़े ज़ोर से हर्षवर्धन की। भरत श्रेष्ठ उस संजय का वह सिंहानाद सिंहनाद सुन कर पुरुष प्रवर आपका महाबाहु पुत्र दुर्योधन अमर्ष से कुपित हो उठा और खड़ा हो सर्प के समान फुकारने लगा। उसने दोनों आँखों से भीमसेन की ओर ऐसे देखा, मानो उन्हें भस्म कर डालना चाहता हो। फिर भरतवंश का वह श्रेष्ठ वीर हाथ में गदा लेकर युद्ध भूमि में भीमसेन का मस्तक कुचल डालने के लिए उनकी ओर दौड़ा। उस महामनस्वी वीर ने भयंकर पराक्रमी महा महामना भीम के ललाट पर गदा से आघात किया, परंतु भीमसेन पर्वत के समान अविचल भाव से खड़े रहे, तनिक भी विचलित नहीं हुए। राजन कुरुकुल के उन दोनों प्रमुख वीरों के उस संग्राम को उत्तरोत्तर बढ़ता देख अर्जुन ने यशस्वी श्री कृष्ण ने पूछा, जनार्दन, आपकी सम्मति में इन दोनों वीरों में से इस रणभूमि में कौन बड़ा है अथवा किसमें कौन सा गुण अधिक है, यह मुझे बताइए। श्री कृष्ण बोले, अर्जुन, इन दोनों को शिक्षा तो एक सी मिली है, परंतु भीमसेन बल में अधिक है और दुर्योधन उनकी अपेक्षा उनकी अपेक्षा अभ्यास और प्रयत्न में बड़ा चढ़ा है। यदि भीमसेन धर्म पूर्वक युद्ध करते रहे तो कदापि नहीं जीतेंगे और अन्याय पूर्वक युद्ध करने पर निश्चय ही दुर्योधन का वध कर डालेंगे। हमने सुना है कि देवताओं ने पूर्व काल में माया से ही असुरों पर विजय पाई थी, अतः भीमसेन भी यहाँ माया में पराक्रम का ही आश्रय लें। धनंजय, जुए के समय भीमसेन ने प्रतिज्ञा करते हुए प्रतिज्ञा करते हुए दुर्योधन से यह कहा था, मैं युद्ध में गदा मारकर तेरी दोनों जांघें तोड़ डालूँगा। अतः शत्रु शत्रु सुदन भीमसेन अपनी उसी प्रतिज्ञा का पालन करें और मायावी राजा दुर्योधन को माया से ही नष्ट कर डालें। यदि ये बल का सहारा लेकर न्यायपूर्वक प्रहार करेंगे, तब राजा युधिष्ठिर पुनः अत्यंत विषम परिस्थिति में पड़ जाएँगे। पांडुनंदन, मैं पुनः यह बात कहे देता हूँ, तुम उसे ध्यान देकर सुनो। धर्मराज के अपराध से हम लोगों पर फिर भय आ पहुँचा है। पांडुनंदन, एक ही हार जीत से सबकी हार जीत की शर्त लगाकर जो उन्होंने इस भयंकर युद्ध को जुए का दाव बना डाला, यह धर्मराज की बड़ी भारी ना समझी है। दुर्योधन युद्ध की कला जानता है।
दुर्योधन युद्ध की कला जानता है, वीर है और एक निश्चय पर रटा हुआ है। इस विषय में शुक्राचार्य का कहा हुआ यह प्राचीन श्लोक सुनने में आता है, मरने से बचे हुए शत्रुगण यदि युद्ध में जान बचाने की इच्छा से भाग गए हों और पुनः युद्ध के लिए लौटने लगे हों तो उनसे डरते रहना चाहिए, क्योंकि वे एक निश्चय पर पहुँचे हुए हैं। उस समय वे मृत्यु से भी नहीं डरते। अब दुर्योधन जो होता है एक निश्चय पहुँचा हुआ था, मरना था मरना ही, अब मार के मरना है, ठीक है ना। धनंजय, जो जीवन की आशा छोड़कर साहस पूर्वक युद्ध में कूद कूद पड़े हों, उनके समक्ष इंद्र भी नहीं ठहर सकता। यदि महाबाहु भीमसेन इसे अन्याय पूर्वक नहीं मारेंगे तो यह धृतराष्ट्र का पुत्र दुर्योधन ही आपका और समस्त कुरुकुल का राजा होगा। संजय कहते हैं, महात्मा केशव का यह वचन सुनकर अर्जुन ने भीमसेन के देखते हुए अपनी बाईं जांघ को ठोका। इससे संकेत पाकर भीमसेन युद्ध भूमि में गदा द्वारा यमक और अन्य प्रकार के विचित्र मंडल दिखाते हुए विचरने लगे। इसी प्रकार गदा युद्ध की प्रणाली का विशेषज्ञ आपका पुत्र भी भीमसेन को मार डालने की इच्छा से शीघ्रता पूर्वक विचित्र पैतरे लेता हुआ विचरने लगा। जैसे दो गरुड़ किसी सर्प के मांस को पाने की इच्छा से परस्पर लड़ रहे हों, वैसे ही एक दूसरे के वध की इच्छा वाले वे दोनों पुरुष प्रवर प्रमुख वीर भीमसेन तथा दुर्योधन आपस में जूझ रहे थे। उन दोनों के सारे अंग गदा के प्रहार से जर्जर हो गए थे और वे दोनों ही रक्त से नहा उठे थे। उस अवस्था में वे दोनों हिमालय पर खिले हुए दो पलाश वृक्षों के समान दिखाई देते थे। उस समय उस अत्यंत भयंकर घमासान युद्ध में शत्रुओं का दमन करने वाले वे दोनों वीर परस्पर युद्ध करते हुए बहुत थक गए। राजन तत्पश्चात दो घड़ी सुस्ताकर प्रतापी भीमसेन ने निकट आए हुए दुर्योधन पर बड़े वेग से आक्रमण किया। भरत श्रेष्ठ अमित तेजस्वी भीमसेन को क्रोध पूर्वक धावा करते देख आपके पुत्र ने उनके उस प्रहार को व्यर्थ करने की इच्छा की। राजन भीमसेन को छलने के लिए आपके महामनस्वी पुत्र ने पहले वहाँ स्थिरता पूर्वक खड़े रहने का विचार करके फिर उछल कर दूर हट जाने की इच्छा की। राजन भीमसेन समझ गए कि राजा दुर्योधन क्या करना चाहता है। अतः पैतरे से ऊपर उछलने की इच्छा वाले दुर्योधन के ऊपर आक्रमण करके भीमसेन ने सिंह के समान गर्जना की और उसकी जांघों पर बड़े वेग से गदा चला दी। भयंकर कर्म करने वाले भीमसेन के द्वारा चलाई हुई वह गदा वज्रपात के समान गिरी और दुर्योधन की सुंदर दिखाई देने वाली जांघों को उसने तोड़ दिया। पृथ्वी नाथ, इस प्रकार जब भीमसेन ने उसकी जांघें तोड़ डाली तब आपका पुत्र पुरुष सिंह दुर्योधन पृथ्वी को प्रतिध्वनित करता हुआ गिर पड़ा। अब आगे भीमसेन द्वारा दुर्योधन का तिरस्कार, युधिष्ठिर का भीमसेन को रोकना और दुर्योधन को सावधानी देते हुए खेद प्रकट करना।
राजन, उस समय दुर्योधन का वध करके प्रतापी भीमसेन उस गिराए गए कौरव राज के पास जाकर बोले, खोटी बुद्धि वाले मूर्ख, तूने पहले मुझे बैल बैल कहकर और एक वस्त्रधारिणी रस रसवला द्रौपदी को सभा में लाकर जो हम लोगों का उपवास किया था और हम सबके प्रति कटु वचन सुनाए थे, उस उपवास का फल आज तू प्राप्त कर ले। ऐसा कहकर भीमसेन ने अपने बाएँ पैर से उसके मुकुट को ठुकराया और राजसिंह के मस्तक पर भी पैर से ठोकर मार दी। प्रजेश्वर, इस प्रकार शत्रु सेना का संहार करने वाले भीमसेन ने क्रोध से लाल आँखें करके फिर जो बात कही उसे भी सुन लीजिए। जिन मूर्खों ने पहले हमें बैल बैल कहकर नृत्य किया था, आज उन्हें बैल बैल कहकर हम अपमान का बदला लेते हुए हम भी प्रसन्नता से नाच रहे हैं। छल कपट करना, घर में आग लगाना, जुआ खेलना अथवा ठगी करना हमारा काम नहीं है। हम तो अपने बाहुबल का भरोसा करके शत्रुओं को संताप देते हैं। आपके पुत्र को मारकर बहुत बड़ बढ़ बढ़कर बातें बनाते और बारंबार नाचते कूदते भीमसेन से युधिष्ठिर ने इस प्रकार कहा, हे भीम, तुम वैर से उत्तीर्ण हुए। तुमने शुभ अथवा अशुभ कर्म से अपनी प्रतिज्ञा पूरी कर ली। अब इस कार्य से वितरित हो जाओ। तुम इसके सिर को पैर से मत ठुकराओ। तुम्हें धर्म का उल्लंघन नहीं करना चाहिए। दुर्योधन दुर्योधन राजा और हमारा बंधु है, यह मार डाला गया। अब तुम्हें इसके साथ ऐसा व्यवहार करना उचित नहीं। भीम ग्यारह अक्षौहिणी सेना के स्वामी और अपने ही बंधु कुरुराज राजा दुर्योधन को पैर से न ठुकराओ। इसके भाई और मंत्री मारे गए, सेना नष्ट भ्रष्ट हो गई। आज यह स्वयं भी युद्ध में मारा गया। ऐसी अवस्था में राजा दुर्योधन सर्वदा शोक के योग्य है, उपहास का पात्र नहीं। भीम, तुम्हारे विषय में लोग पहले ही कहा करते थे कि भीमसेन बड़े धर्मात्मा है, वही तुम आज राजा दुर्योधन को पैर से क्यों ठुकराते हो? भीमसेन से ऐसा कहकर राजा युधिष्ठिर दीन भाव से शत्रु दमन दुर्योधन के पास पहुंचकर अशु गद गद कठन कंठ से इस प्रकार बोले, तात, तुम्हें खेद अथवा क्रोध नहीं करना चाहिए, साथ ही अपने लिए शोक करना भी उचित नहीं है। निश्चय ही सब लोग पहले किए हुए अत्यंत भयंकर कर्मों का ही फल भोगते हैं। कुरुश्रेष्ठ, इस समय जो हम लोग तुम्हें और तुम हमें मारना चाहते थे, यह अवश्य ही विधाता का दिया हुआ हमारे ही पाप कर्मों का विषम फल है। भरतभूषण, तुमने लोभ, मद और अविवेक के कारण अपने ही अपराध से ऐसा ऐसा भारी संकट प्राप्त किया है। तुम्हारे अपराध से ही हम लोगों ने तुम्हारे भाइयों को मारा और कुटुंबियों को परलोक पहुंचाया।
मैं इसे देव का विधान मानता हूँ। निष्पाप तुम्हें अपने लिए शोक नहीं करना चाहिए। तुम्हारी तो प्रशंसनीय मृत्यु हो रही है। गुरुराज, अब तो सभी अवस्थाओं में इस समय हम ही लोग शोचनीय हो गए हैं, क्योंकि अपने प्रिय बंधु बांधवों से रहित होकर हमें दीनता पूर्ण जीवन बिताना पड़ेगा। भला मैं भाइयों और पुत्रों की उन शोक विहिला और दुख में डूबी विधवा बहुओं को कैसे देख सकूंगा? राजन, तुम अकेले सुखी हो, निश्चय ही तुम्हें स्वर्ग में स्थान मिलेगा और हमें यहाँ नरक तुल्य दारुण दुख भोगना पड़ेगा। राजन ऐसा कहकर धर्मपुत्र राजा, राजा युधिष्ठिर दुख से अत्यंत आतुर होकर लंबा श्वास छोड़ते हुए बहुत देर तक विलाप करते रहे। अब आगे हम अगली वीडियो में देखें दोस्तों, काफी बड़ी होगी है, बाईस मिनट की। क्रोध में भरे हुए बलराम को कृष्ण का समझाना, युधिष्ठिर के साथ श्री कृष्ण भीमसेन का वार्तालाप। तो आगे ये वीडियो बनाऊंगा भी, ये इतनी काफी बड़ी है। तो ठीक है जी, नमस्ते, जय श्री राम, जय आर्यवर्त।